हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है CODE4EDUCATION में। ये है React JS का पार्ट नंबर 25 गाइस। इसके अंदर हम देखेंगे आपका shouldComponentUpdate को। ये भी एक lifecycle method का ही पार्ट है गाइस, कि किस तरीके से हम कंपोनेंट को शुड कंपोनेंट मेथड के साथ में यूज करना है, थ्योरी एंड प्रैक्टिकल, वही इस वीडियो के अंदर हम कवर भी करेंगे। एंड जैसे कि गाइस मैंने आपको React JS के ट्यूटोरियल के बारे में बताया, ये पूरी सीरीज आपकी React JS tutorial की है। अगर आपकी कोई भी वीडियो मिस हो जाती है तो प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां जाके आप वीडियो देख सकते हैं। एंड आपको मेरे किसी वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट होता है तो कमेंट करके अपने डाउट को पूछ भी सकते हैं। एंड सारे सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म के लिंक्स भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, जाएं एंड फॉलो कर लें। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं। सबसे पहले छोटा सा मैंने यहाँ पे इंट्रोडक्शन रखा है आपका shouldComponentUpdate का। In React, shouldComponentUpdate is a lifecycle method available in class components. Its purpose is to optimize rendering performance by allowing you to control when a component should update and re-render. It means कि हमारे पास में सारा कंट्रोल होता है कि हम चाहें इस मेथड को यूज करने के बाद में किसी भी कंपोनेंट को री-रेंडर करने से रोक भी सकते हैं। ओके, वो कैसे होगा वो तो देखेंगे अभी। By default when a component state और props change, React re-renders that component to reflect the changes. However, re-rendering can be expensive operation, especially for the complex components or component trees. In some cases, re-rendering may be unnecessary if the new state or props do not reflect the component's output. This is where shouldComponentUpdate becomes valuable. It means कि जब कभी भी आपको unnecessary updates आपके हो रहे हैं किसी भी component में, आपको performance optimize करनी है अपनी application की, उस केस में आप क्या करते हैं कि इस लाइफ साइकिल के मेथड को हम यूज करते थे अभी तक। ओके, अब इसके पर्पस क्या थे यूज करने के पहले, तो यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं तो पर्पस में आपका आता है यहाँ पे योर इंप्लीमेंटेशन और shouldComponentUpdate should return a boolean value. It means कि जैसे मैंने आपको बताया कि जब हम कंपोनेंट को स्टॉप करना चाहें री रेंडरिंग से, तो उसके लिए हमें यहाँ पे पास करना पड़ेगा आपका ट्रू या फॉल्स। ओके, बाय डिफॉल्ट यहाँ पे फॉल्स होता है, हम उसे चेंज भी कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है आपका यहाँ पे if it returns true the component will re-render as a usual. जैसे अभी तक चलते हुए आया है वो component re-render again and again, वैसा ही वो अगर चलेगा अगर आप उसको रिटर्न पास करेंगे ट्रू के केस में तो। And if return false the component will not re-render even the props और स्टेट हैव चेंज्ड. अगर आपका प्रॉप्स और स्टेट भी चेंज हो भी जाता है उस केस में भी आपका तब भी कंपोनेंट री रेंडर नहीं करेगा अगर आप वहां पे फॉल्स पास करेंगे तो। अब ये कैसे होता है, तो ये तो आपको मैंने बताया, अभी ये थ्योरी का पार्ट था। अब ये आपको मैं डायग्राम दिखाता हूं जो मैंने पिछली वीडियो में भी आपको डायग्राम दिखाया था। हमने माउंटिंग पढ़ लिया, कंस्ट्रक्टर पढ़ लिया, राइट, एंड उसके बाद में रेंडर देख लिया, कंपोनेंट डिड माउंट देखा हमने, एंड अपडेटिंग के केस में हमने देखा न्यू प्रॉप्स और स्टेट के केस में कि कंपोनेंट डिड अपडेट कैसे वर्क करता है आपका। अब यहाँ पे हम जो देख रहे हैं वो है आपका shouldComponentUpdate. तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि क्रॉस का साइन भी है एक, ओके, यही क्रॉस का साइन आप यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हैं इस मेथड के साथ में कि रेंडर करवाना है या नहीं करवाना है। ओके, तो यहाँ चलते हैं सबसे पहले अपने एडिटर पे और इसको मैं प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ कि किस तरीके से आपको प्रैक्टिकल में आपको समझाना है अपने इंटरव्यूअर को। सो गाइज यहाँ पे एडिटर पे आने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे हमारे पास फाइल है जो हमने प्रीवियस में यूज करी थी, वही फाइल है हमारे पास में यहाँ पे भी। ओके, इसका आउटपुट दिखेगा हमें ब्राउजर पे कुछ इस तरीके से यहाँ पे, और कंसोल हमने यहाँ पे ओपन कर रखा है। और आप में से जितने भी नए लोग हैं उनको एक चीज बता दूं मैं, अगर आपकी कोई भी वीडियो मिस हो रही है तो प्लेलिस्ट में जाना है आपको CODE4EDUCATION के चैनल पे। यहाँ पे मैंने React Lifecycle Methods के नाम से अलग ही प्लेलिस्ट कर दी है। ओके, और यहाँ पे React की आपकी चल रही है साथ में, और React के प्रोजेक्ट भी चल रहे हैं। बहुत सारे कोर्सेज आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, आप जाएं और वॉच कर सकते हैं। एंड उसके बाद में वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड आपको चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड बेल आइकन को ऑल पे क्लिक कर सकते हैं, जिससे कि वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। एंड इसके जो सोर्स कोड होंगे वो सब कुछ आपको गिटहब पे मिलेगा। गिटहब का ये लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। यहाँ पे आपको ट्यूटोरियल के और जो भी मैं यहाँ पे प्रोजेक्ट्स दूंगा React के अंदर वो आपको यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। ओके, तो चलिए वापस चलते हैं अपने टॉपिक पे। और ये है हमारा आपका class component. अब मेरे को यहाँ पे करना कैसे होगा, तो यहाँ पे सुपर हमने यूज कर रखा है, तो मैं यहाँ पे सबसे पहले एक स्टेट को लूंगा। ओके, स्टेट में वही काउंट। ओके, आप भी कहेंगे कि काउंट के ही एग्जांपल सबसे ज्यादा दिए हैं मैंने इस बार लाइफ साइकिल के अंदर, बट इजी है that's why, क्योंकि यहाँ पे हम स्टेट यूज कर रहे हैं। ओके, अब यहाँ पे क्या करते हैं नेक्स्ट, इसको यूज करने के लिए हमें एक बटन भी चाहिए होगा, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे एग्जाम्पल वन कर देता हूँ, बटन ले लेते हैं, अपडेट स्टेट कर देते हैं यहाँ पे। ठीक है, ये मैंने यहाँ पे लिख लिया। अब इसके बाद में ऑन क्लिक हमें चाहिए होगा, यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस लेंगे, एरो फंक्शन बनाएंगे हम यहाँ पे, सेट स्टेट है हमारे पास में। ठीक है, अब उसके बाद में कर्ली ब्रेसेस काउंट हम लेंगे यहाँ पे, then उसके बाद में आपको अपने काउंट को एक्सेस करना है तो this state dot count plus one. Okay, इतना तो अब आप सीख ही गए होंगे बैक टू बैक ये चीजें करने के बाद में। अब यहाँ पे हमें प्रिंट भी करवा लेते हैं अपने काउंट को, तो यहाँ पे काउंट लेता हूं मैं, कर्ली ब्रेसेस लेता हूं मैं, this state dot count. Okay, करूंगा मैं सेव, एंड सेव करने के बाद अगर मैं यहाँ पे चलूं अभी, तो यहाँ पे आपको दिख भी रहा होगा आउटपुट आपका जीरो है और अपडेट स्टेट यहाँ पे बटन आपको विजिबल है। पर अभी हमें ये जो हम पढ़ रहे हैं shouldComponentUpdate, ये किस सिनारियो में आपको मिलेगा। अब मैं क्या करता हूं कि वापस एक बार चलते हैं। ठीक है, हमने वहां पे कोड लिख दिया, कोड लिखने के बाद अगर मैं यहाँ पे स्टेट चेंज करता हूं, जैसे मैं क्लिक करूंगा आपको दिखेगा, देखिए स्टेट चेंज हो रही है आपकी, और आप देखेंगे रेंडर भी हो रहा है, बट अभी हमने कोई कंसोल नहीं लगाया इसलिए वो विजिबल नहीं हो रहा। बट अगर आप यहाँ पे यूज कर लेंगे direct shouldComponentUpdate, okay, and इसी के अंदर मैं अगर कंसोल ही छोड़ दूं बस लगा के, तो क्या चलेगा हमारा? ये देखिए मैं आपको दिखाता हूं, मैंने अभी बस कंसोल लगा रखा है और ये मेथड मैंने जस्ट कॉल करवाया है अभी। यहां करूंगा मैं सेव, एंड सेव करने के बाद वापस मैं यहां चलूंगा, यहाँ पे कंपोनेंट आपका रिफ्रेश हो गया। अब मैं जैसे ही यहाँ पे इस बटन पे क्लिक करूंगा ना, तो आपको यहाँ पे वार्निंग देखने को मिलेगी। देखिए वार्निंग आ रही है मेरे पास में कि यहाँ पे boolean का जो रिटर्न मैं करवा रहा हूँ वो वहां पे मेरे को डिफाइन नहीं करा मैंने, कंसोल आ गया मेरा। देखिए इसके बाद मैं दोबारा क्लिक करूंगा तो देखिए अब आप ये सोच रहे होंगे कि हमारी स्टेट चेंज हो रही है क्या? यस, हो रही है चेंज। अब वो कैसे हो रही है, अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं this dot state dot count, okay, मैं करता हूं सेव, एंड सेव करने के बाद वापस आते हैं यहाँ पे और रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार।
इसके बाद अगर अब मैं क्लिक करता हूं आपको, तो क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दिखेगा कि यहाँ पे जीरो आ रहा है आपका और वार्निंग भी आ रही है आपके साथ में। और दोबारा मैं क्लिक कर रहा हूं वन टू थ्री फोर, ये देखिए सारे आ रहे हैं। बट ये अपडेट क्यों नहीं हो रहा है यहाँ पे? अपडेट इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि मैंने आपको बताया भी जैसे थ्योरी के अंदर कि जब जब कभी भी shouldComponentUpdate आप यूज करते हैं या डिफाइन भी करते हैं तो बाय डिफॉल्ट वहां पे फॉल्स मिलता है हमें, और उसको वहां पे बुलियन के केस में हमें ट्रू करना पड़ेगा, तभी जाके आपका कंपोनेंट री-रेंडर होगा, अदरवाइज वो वहां पे री-रेंडर स्टॉप कर देगा। ओके, अब ये चीज आपको चलानी है तो कैसे आप यहाँ पे कर सकते हैं, तो देखिए एक सिंपल सा सिनारियो समझाता हूं मैं। यहाँ पे मैं रिटर्न लेता हूं और ट्रू कर देता हूं। अगर मैंने इसको यहाँ पे ट्रू लिख दिया तो ट्रू लिखने के बाद में मैं अब चलता हूं वापस यहाँ पे, ठीक है, और अब मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा तो देखिए वन आपको विजिबल हो रहा है और यहाँ पे आपकी वैल्यू ये देखिए, ठीक है, ये दिख रहा है आपको कि जितनी बार भी अब मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूं उतनी बार बस कंसोल आ रहा है, मेरा वार्निंग नहीं आ रही, वार्निंग जा चुकी है अब मेरी। क्यों गई वार्निंग? क्योंकि हमने वहां पे डिक्लेयर कर दिया रिटर्न के केस में। अब आपको यहाँ पे लॉजिकल कुछ बनाना है, मानिए लॉजिक के हिसाब से चीजें चलानी है कि इस केस के अंदर इतनी ही चीज चले और इतनी ही टाइम ये अपडेट हो, वो कैसे कर सकते हैं आप? तो देखिए यहाँ पे मैंने आपको पिछली वीडियो में ये समझाया था आपको नेक्स्ट, ये दो पैरामीटर मैंने सिखाए थे आपको, यहाँ पे भी दो पैरामीटर मिलते हैं हमें, यही आप एक्सेस कर सकते हैं इन्हें। और इन इनमें सबसे पहले मैं आपको दिखा भी देता हूँ क्या वैल्यू आती है आपकी, तो एक एक करके मैं यहाँ प्रिंट करवाता हूँ। पहले नेक्स्ट प्रॉप्स को मैं प्रिंट करवा रहा हूँ, करूंगा मैं यहाँ पे सेव, एंड सेव करने के बाद यहाँ आएंगे, यहाँ आने के बाद मैं इसको क्लीन करते हैं, यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे कि आपको जो पिछली वीडियो में मैं आपको पैरामीटर्स दिखा रहा था वही सारे के सारे यहाँ पे आपको विजिबल भी हो रहे हैं मेथड्स। अब इसके बाद में अगर यहाँ पे आप स्टेट यूज करते हैं, मानिए स्टेट को कंसोल करवाएंगे आप, करूंगा मैं सेव, ओके, सेव करने के बाद वापस आएंगे यहाँ, यहाँ मैं क्लिक करूं तो क्लिक करने के बाद आप देखेंगे काउंट वन आपको विजिबल हो रहा है। देखिए अब मैं क्लिक कर रहा हूं काउंट टू, तो हमारी स्टेट यहाँ पे अपडेट होके मिल रही है किसमें, shouldComponentUpdate के अंदर। अब क्या करना है हमें कि लॉजिकल चीजें चलानी है हमें, ठीक है। मैं यहां से इसे रिमूव कर देता हूं और यहां पे वापस this dot state dot count, okay, ये लगा देता हूं। इसके बाद में अब मैं क्या करता हूं, इफ की कंडीशन बनाता हूं मैं यहाँ पे, नेक्स्ट स्टेट डॉट काउंट हमें मिल रहा था वहां पे जैसे आपने देखा। तो अभी हमें क्या करना है, मानिए मैंने एक कंडीशन बनाई कि five, okay, greater than five, okay, and then इसके बाद में यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस के अंदर रिटर्न ट्रू हो जाए, वरना बाहर जो हमारी बाय डिफॉल्ट की है वैल्यू वो आपकी फॉल्स रहनी चाहिए। मतलब मैं यहाँ ये कंडीशन बना रहा हूं कि जो आपका फाइव है, फाइव के आसपास भी वो होगा तब तक वो आपका ट्रू देगा, उसके ऊपर जैसे ही जाएगा वो आपका फॉल्स हो जाएगा बाय डिफॉल्ट के केस में। यहाँ करूंगा मैं सेव, एंड सेव करने के बाद यहाँ आऊंगा, यहाँ आने के बाद मैं क्या करता हूं, देखिए अब मैं क्लिक करता हूं, आपको अपडेट होते हुए दिख रहा है, ये देखिए टू थ्री फोर फाइव, ये देखिए अब आपको यहाँ पे दिख रहा होगा फोर तक आ रही है वैल्यू। अब फोर क्यों आ रही है? क्योंकि इनिशियल वैल्यू जीरो पे डिफाइन कर रखी है मैंने। अगर मैं यही वन पे कर देता तो हम जो वहां पे फाइव लिख रहे हैं ना कंडीशन में कि फाइव तक ही चले और फाइव से ऊपर ना चले, तो वो चीज हमारी फाइव तक दिखती। बट आप देखेंगे यहाँ सिक्स तक पहुंच चुका हूं मैं। अगर मैं अभी भी क्लिक करूं तो देखिए आपको यहाँ पे six seven eight nine ten update हो रही है हमारी स्टेट, बट यहाँ पे री रेंडरिंग नहीं हो रही है। इसी के लिए हम यहाँ पे यूज करते हैं आपका shouldComponentUpdate को, कि अनवांटेड री रेंडरिंग को स्टॉप करने के लिए। अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पे इसके कंडीशन को उल्टा कर दूं, मैं करूं मैं सेव, एंड सेव करने के बाद में यहाँ चलेंगे, यहाँ पे आप देखेंगे अब जो हमारा स्टार्ट होगा ना component update होना, वो आपका फाइव के बाद ही होगा। देखिए एक बार क्लिक करा मैंने, दो बार क्लिक करा, तीन चार पांच, ओके, पांच के बाद आप देखेंगे देखिए छह, जैसे ही सिक्स पे आए सेवन एट नाइन टेन, अब आपको विजिबल हो रहा होगा। ओके, तो यहाँ पे आपकी वैल्यू दिख भी रही होगी कि आपको यहाँ पे टेन दिख रहा है बट यहाँ कंसोल में नाइन दिख रहा है, क्योंकि जीरो की वजह से। ओके, इनिशियल वैल्यू भी काउंट होती है यहाँ पे। तो ये है आपका कंडीशन बेस्ड थिंग कि किस तरीके से आपको shouldComponentUpdate यूज करना चाहिए गाइस, और किस तरीके से आप अपने अपने इंटरव्यूअर को आप एग्जांपल दे सकते हैं, और जो थ्योरी का पार्ट था वो थ्योरी में आप उसे पर्पस बता सकते हैं पॉइंट्स के तौर पे। तो इस वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट होता है आपका तो कमेंट करके अपने डाउट को आप पूछ सकते हैं गाइस। नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं क्या पढ़ाने वाला हूं वो एक बार पहले देख लेते हैं। सो गाइस नेक्स्ट वाले पार्ट में हम देखेंगे आपका React के अंदर कंपोनेंट विल अनमाउंट को किस तरीके से इसको यूज करना चाहिए, theory and practical guys. Thanks for watching this video. जब तक के लिए till then bye bye guys.